देखिए, पहले मैं इस फेवर में था कि आपका एग्ज़ाम हो जाता तो बहुत अच्छा होता। क्यों? क्योंकि मैं सोच रहा था कि रनिंग एग्ज़ाम में, रनिंग एग्ज़ाम को postpone करने से क्या होगा कि दोनों तरफ से स्टूडेंट डिस्टर्ब होंगे। पहला डिस्टर्ब तो ये होंगे जिन लोगों ने एग्ज़ाम दे लिया है वो अपने रिजल्ट का वेट कर रहे होंगे कि कब रिजल्ट आएगा लेट होने की वजह से, और जो जिनको एग्ज़ाम देना है अब वो उस चिंता में होंगे कि एग्ज़ाम उनका कब होगा postpone होने की वजह से। तो पहले मैं ये सोच रहा था, बाद में थोड़ा सा एनालिसिस करने के बाद ये पता चला कि अगर आप एग्ज़ाम, अगर 28 तक एग्ज़ाम अगर आप दे भी लेते हैं तो वैसे भी आपको रिजल्ट का वेट करना है, वैसे भी रिजल्ट का वेट करना है, क्योंकि हमारे बुद्धिमान लोग ये इलेक्शन की वजह से वेस्ट बंगाल में एग्ज़ाम को रोक दिए हैं। अब वेस्ट बंगाल के बच्चे तो एग्ज़ाम दे नहीं रहे हैं, तो वो कब देंगे? वो देंगे मई में, वो भी 20 मई 22 मई के बाद वो जो है वो एग्ज़ाम देंगे। अब आप सोचिए कि अगर 22 मई को एग्ज़ाम अगर स्टूडेंट दे ही रहे हैं इस एग्ज़ाम का CHSL 2020 का, तो फिर ये, ये जो स्टूडेंट्स जिनसे आप एग्ज़ाम ले रहे हैं इतने रिस्क पे, तो उनको भी आप क्यों नहीं उसी टाइम तक के लिए postpone कर देते और डायरेक्ट आप नोटिस एक लगा देते कि हाँ एग्ज़ाम जो है postpone कर दिया गया है कोविड नाइन्टीन के खतरे को देखते हुए। तो इससे क्या होता है कि आपका इमेज एकदम अच्छा आता, लोग भी सोचते कि चलो कोविड की वजह से जो है हम लोगों का एग्ज़ाम postpone हो गया है, और हंसते हंसते स्टूडेंट जो है इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेते हैं। लेकिन एक तरफ आपने स्टूडेंट को होल्ड पे डाल दिया है वेस्ट बंगाल वाले स्टूडेंट को मई तक के लिए कि ठीक है इलेक्शन जब हो जाएगा तब जाके आप एग्ज़ाम देना, और इन स्टूडेंट्स को आप इतना रिस्क, रिस्क पे आप कह रहे हैं कि आप एग्ज़ाम देने के लिए। अब आप सोचिए कि इतने रिस्क पे अगर कोई स्टूडेंट जाके एग्ज़ाम देगा तो क्या वो एग्ज़ाम में अपना 100% दे सकता है? हाँ या ना में जवाब दे सकता है? ऑब्वियसली बात है नहीं, क्योंकि मैं, मेरे चैनल पे भी 1 लाख से ऊपर स्टूडेंट्स हैं और वो स्टूडेंट्स में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि बार-बार यही बात कहते हैं कि सर इस प्रेशर में एग्ज़ाम कैसे हो पाएगा, एग्ज़ाम postpone क्यों नहीं होना चाहिए सर, एग्ज़ाम postpone करवाइए ना सर, आवाज़ उठाइए ना सर। ऐसे हज़ारों बच्चे हैं जो कि इस बात को लेकर बोल रहे हैं, सिर्फ मुझसे ही नहीं, जितने भी यूट्यूब पर टीचर हैं या कहीं भी हैं टीचर जिनका एग्ज़ाम है वो सब बोल रहे हैं इस बात को लेकर। तो ये बात खुद सोचिए कि आप एग्ज़ाम किस बेसिस पे दिलवा रहे हैं और क्यों दिलवा रहे हैं। ये एक तरह से तो बेकार का देना हो गया। ऑल ओवर इंडिया में अगर एक साथ एग्ज़ाम हो रहा होता तो बात समझ में आती। इस एग्ज़ाम, ये एग्ज़ाम को तो आप ऑलरेडी postpone कर रख-, कर चुके हैं इलेक्शन की वजह से मई तक के लिए, तो फिर अभी आप एग्ज़ाम दिलवा कर क्या साबित करना चाहते हैं कि आप एग्ज़ाम टाइम पे ले रहे हैं? किसको, किसको बेवकूफ़ समझा जा रहा है? <laughs> किसको बेवकूफ़ समझा जा रहा है? कोई बेवकूफ़ नहीं है। और रही बात, अभी भी टाइम है, अगर एग्ज़ाम postpone हो जाता है 2 से 3 दिन के अंदर में तो बहुत अच्छी बात है।
समझ रहे हैं बात को? नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं है इस टाइप का एग्ज़ाम लेकर भी आप अच्छे स्टूडेंट्स को अपने मतलब सिलेक्ट आप नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अच्छे स्टूडेंट्स और जो अवेयर है वो एग्ज़ाम तो देने ही नहीं जाएंगे, ऑब्वियस सी बात है देने नहीं जाएंगे इस प्रेशर में, इस, इस, इस खतरा को देखते हुए। और जिस टाइप का न्यूज़ चलाया जा रहा है चैनल पे, आप कोई सा भी चैनल खोल के देखिए, वो चैनल का न्यूज़ देखकर आदमी डर जाएगा, लिटरली बता रहे हैं डर जाएगा। क्योंकि मैं अभी एग्ज़ाम आपका चल रहा था, उसकी वजह से मैं न्यूज़ देख नहीं रहा था, मेरे पास टाइम ही नहीं है, मैं न्यूज़ नहीं देख रहा था। लेकिन फिर सोचे कि चलो इतना स्टूडेंट्स पोस्टपोन पोस्टपोन की वजह से कह रहे हैं, थोड़ा न्यूज़ भी देखा जाए, थोड़ा समय निकाल कर न्यूज़ देखे, तो बाप रे, मतलब इतना डर लगा, इतना डर लगा, इतना डर लगा कि अरे यार, इमेज आ रहा था ख्याल में कि अरे मुझे हो गया तो कैसे होगा, वेंटिलेटर नहीं क्या, मैं इसी जन्म के लिए ये मतलब कि यहाँ पर आया था कि कोविड आएगा और ऊपर उड़ा के ले जाएगा, मतलब पेरेंट्स ये वो, शादी नहीं हुआ, मतलब तमाम टाइप के प्रेशर जो है आ रहे थे कि पैसा वाला कब बनेंगे, जॉब, मतलब हर टाइप का प्रेशर आ रहा था। और जब ये प्रेशर जब चलेगा तो उसमें आदमी पढ़ पाएगा? आदमी तो यही सोचेगा कि भाई मास्क लगा लें। अगर मैं आपको बता रहा हूँ, अगर कोई आदमी दो घंटा अगर न्यूज़ लगातार देख लिया ना, तो वो अपने आप को पन्नी में पैक करके, प्लास्टिक में पैक करके तब न्यूज़ देखेगा, इतना डर जाएगा वो। सच बता रहे हैं, वो प्लास्टिक में पैक कर, कर लेगा अपने आप को और तब जाके न्यूज़ देखेगा कि अच्छा कहीं कहीं न्यूज़ में से ना निकल के उसके पास चला है वो वायरस। ये हालत चल रही है। और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि कोई भी मंत्री, कोई भी जो ये जो डिसीजन ले रहे हैं ऊपर वाले बैठे हुए लोग, अगर वो सिर्फ दो घंटा बैठकर न्यूज़ देख लें, अगर आप उसी समय पोस्टपोन नहीं कर दिए इस और लॉकडाउन नहीं लगा दिए देश में, तो फिर आप कहना। और ये एग्ज़ाम postponed hundred and ten percent होना चाहिए, क्योंकि ये एग्ज़ाम आप ऑलरेडी पोस्टपोन करके छोड़े हुए हैं वेस्ट बंगाल की वजह से, इलेक्शन की वजह से। तो उससे अच्छा है कि अभी आप इसको, आप सब, मैं आपको एक सजेशन दे रहा हूँ, इस एग्ज़ाम को आप क्या कीजिए, पोस्टपोन कीजिए। दे वो वेस्ट बंगाल में जब एग्ज़ाम होगा, वहाँ के स्टूडेंट जब मई मई में एग्ज़ाम देने जाएंगे, उस वक्त अगर कोविड का सिचुएशन अगर रहा ऐसा, अगर बहुत ज़्यादा अगर कंट्रोल में नहीं रहा, अगर ओवरफ्लो में चल रहा है, तो आप मई वाले एग्ज़ाम को बाद में फिर पोस्ट, क्योंकि वो एग्ज़ाम, अब आप सोचिए कि मई में भी अगर सिचुएशन अगर बहुत ज़्यादा डरावना आ गया तो वो मई से भी आगे जा सकता है ना। तो इसीलिए इस एग्ज़ाम को postpone तो छोड़िए, मैं तो कहता हूँ कैंसिल कीजिए इस एग्ज़ाम को और एक साथ जो है जब आफ्टर कोविड एग्ज़ाम जो है आप ले लीजिए। ये मेरा अपना सजेशन है। बाकी एग्ज़ाम तो postpone होना चाहिए। बाकी मैं अपने स्टूडेंट से ये भी कहना चाहता हूँ कि अगर एग्ज़ाम नहीं भी postpone होता है तो आप कुछ नहीं कर सकते हैं, आपको देना ही है, क्योंकि आप बेबस हैं, आप लाचार हैं, आपके पास जॉब नहीं है तो आप जाएंगे ही जाएंगे उस सिचुएशन में, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। समझ रहे हैं बात को? तो जब मजबूरी का नाम गांधी जी है, तो आज मजबूरी का नाम जो बेरोजगार स्टूडेंट हैं और ख़ास करके जो एसएससी का तैयारी करते हैं वो हैं। अगर महात्मा गांधी जिंदा होते और आज लोग कहता है मजबूरी का नाम महात्मा गांधी, तो महात्मा महात्मा गांधी भी कहते हैं बस बहुत हुआ। मजबूरी का नाम एसएससी का स्टूडेंट, और जब वो आंदोलन निकालते हैं ना, फिर तो देश से दो ही लोग गायब होते हैं, एक तो एसएससी का डिपार्टमेंट और ये कोरोना। ठीक है, तो मैं आप लोगों से यही कहना चाहता हूँ, धैर्य बना के रखिए, पेशेंस बना के रखिए, संयम से काम लीजिए, अपने आप को सेफ रखिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।